हाँ तो दोस्तों मैंने आपको आगे वीडियो में दिखाया था कि हेड में वाल को कैसे फिटिंग करते हैं। तो अभी हमें इसका drop setting करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये डीजल पंप पे हमने एक पाइप लगाया हुआ है, इसी की मदद से हम drop setting करेंगे। और दोस्तो ये सभी डीजल इंजन में drop setting होना ज़रूरी है। तो सबसे पहले हमें इसका drop setting कहाँ पे मिलाना है, कहाँ पे सेटिंग करना है, वो हमें जानकारी होनी चाहिए कि उसका कौन सी डिग्री पे ड्रॉप सेट होगा। तो ये महिंद्रा ट्रैक्टर है, तो यहाँ पे देख सकते हैं इसका ये जो क्लच हाउसिंग का बॉडी है, यहाँ पे एक लाइन बना हुआ है। मैं थोड़ा कैमरा नज़दीक से आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों हमें इसका drop setting यहाँ पे करना है। तो सबसे पहले हमें ये चीज़ को मिलाना है, मैच करना है। देख सकते हैं यहाँ फ्लाईव्हील पे और ये क्लच हाउसिंग पे दो लाइन है। इसको हमें एकोराइट आमने सामने, जो एस के बगल में लाइन है फ्लाईव्हील पे, उसको और बॉडी की लाइन को हमें आमने सामने जीरो मिलाना है, एक दूसरे के आमने सामने। और ये वाला प्लंजर आप देख सकते हैं फर्स्ट वाला दोस्तों, जैसे हम इसको पंप को बाहर की ओर निकालेंगे तो ये नीचे की ओर दबेगा, और जैसे हम इसको एडवांस करेंगे तो ये ऊपर की ओर। तो जब ऊपर की ओर उठ रहा होता है प्लंजर, उसी टाइम हमें ड्रॉप का सेटिंग करना है और इंजन को सीधी दिशा में घुमाना है, इस तरह से एक चाबी की मदद से, इस तरह से हमें। और ये अभी डीजल पंप का हमने सभी बोल्ट लूज़ रखा हुआ है, यानी कि इसको हमने टाइट नहीं किया है, क्योंकि हमें इसका डीजल पंप एडवांस रिटायर करके उसका drop setting करना होगा। औरों को हमें आगे से गराड़ी घुमा के करना होता है, तो ये पंप से होगा। तो अभी ये जो हमने लाइन मिलाया हुआ है दोस्तों, अभी हम इसको छोड़ देना है, इसको हमें यहाँ से घुमाना नहीं है। और यहाँ पे अभी ये बोल्ट लूज़ है, तो जैसे मैं इसको रिटायर करूँगा, बाहर की ओर निकालूंगा तो ये रिटायर होगा, अंदर की ओर दबाएंगे इंजन की ओर तो ये एडवांस होगा। तो देख सकते हैं मैं इसका टाइमिंग रॉन्ग कर रहा हूँ। तो ये अभी हमारा drop setting नहीं है। देखो अभी यहाँ पे ड्रॉप आना शुरू हो गया है दोस्तों। जैसे हमने इसको हल्का सा रिटायर किया, यहाँ पे देख सकते हैं ये ड्रॉप आना शुरू हो गया है। और अंदर की ओर जैसे हम इसको दबाएंगे ये एडवांस होगा, और जैसे उसको उसका डिग्री मिलेगा यहाँ पे ड्रॉप बंद हो जाएगा। तो दोस्तों हमें इसको अभी सेट करना है, मैं आपको दिखाता हूँ, आप ये वीडियो लास्ट तक वॉच करना। मैं इसको थोड़ा हैंड पंप यानी कि ये फ्यूल पंप लगा के आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे काफ़ी डीजल आ रहा है, अभी आएगा। देखो मैंने इसको थोड़ा और रिटायर किया और यहाँ पे पंप लगाया, तो देख सकते हैं। तो दोस्तों मैं इसको आपको सेट करके दिखाता हूँ, तो आप लास्ट तक ये वीडियो देखिए। हाँ तो दोस्तों अभी देख सकते हैं यहाँ पे ये ड्रॉप का सिलसिला जारी है, क्योंकि हमने इसको रिटायर किया हुआ है। और यहाँ पे हमने जो लाइन मिलाया है वो एकोराइट अभी उसकी जगह से हमने इसको घुमाया नहीं है। तो अभी हमें इसका ड्रॉप सेटिंग करना है। तो देख सकते हैं यहाँ पे ये आमने सामने एकोराइट उसका लाइन जहाँ पे हमने drop setting करना है बिल्कुल वहाँ पे हमने इसको मैच किया हुआ है। तो अभी हमें इसका drop setting करना है। तो अभी हमें इसको एडवांस करना है। जैसे हम इसको हल्का सा एडवांस करेंगे, क्योंकि दोस्तों ये अभी drop setting नहीं है, देख सकते हैं। तो अभी ये ज़्यादा रिटायर है, देख सकते हैं। तो अभी जहाँ पे हम इसको ड्रॉप को सेटिंग करना है दोस्तों, तो ये हमने इसको ऐसे हल्के हल्के एडवांस करना है। जहाँ पे उसका डिग्री मिल जाएगा दोस्तों एकोराइट जो कंपनी उसका drop setting देती है, इसका डिग्री जैसे मिलेगा यहाँ पे ड्रॉप बंद हो जाएगा। तो देख सकते हैं दोस्तों अभी यहाँ पे एक ड्रॉप होगा आफ्टर 15 सेकंड। तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे 15 सेकंड के बाद एक बूंद ये वाला ये जो आ रहा है देख सकते हैं ये एक बूंद हो गया। 15 या 20 सेकंड के बीच यहाँ पे एक से एक ड्रॉप होना चाहिए। तो देख सकते हैं दोस्तों अभी मैं इसको हैंडपम्प लगा रहा हूँ और ये 15 या 20 सेकंड के बीच में एक ड्रॉप यहाँ पे होगा। इसका मतलब कि अभी हमारा ये drop setting एकोराइट जीरो है। देख सकते हैं ये बूंद गिरने वाली है, ये ड्रॉप देख सकते हैं अभी। तो दोस्तों ये अभी हमारा drop setting बिल्कुल जीरो जीरो पोजीशन में है। तो अभी हमें इसका डीजल पंप का जो बोल्ट लूज़ है इसे हमें टाइट कर लेना है, यानी कि कस लेना है इसी पोजीशन में, देख सकते हैं। तो अभी मैं इसका सारे बोल्टों को टाइट कर लेता हूँ, क्योंकि हमारा drop setting यहाँ पे कंप्लीट हमने सेट कर लिया है। तो अभी हमें इसको एक मरतबा चेक करना है कि हमारा drop setting सही है भी या नहीं। तो अभी हमें इंजन को उल्टी दिशा में घुमाना होगा, मैं अभी आपको दिखाऊंगा। तो देख सकते हैं अभी दोस्तों यहाँ पे बिल्कुल भी डीजल नहीं आ रहा है, देख सकते हैं यहाँ पे ये 15 या 20 सेकंड के बीच में एक, एक ड्रॉप होना चाहिए, यानी कि एक बूंद डीजल आना चाहिए, जो अभी यहाँ पे आ रहा है। आप देख सकते हैं ये वाला बूंद ये गिरने वाला है अभी, देख सकते हैं दोस्तों ये बूंद गिर चुका है। तो अभी ये हमारा drop setting सही है। तो अभी हमें इसको एक मरतबा चेक करना है। इंजन को हमें ऐसे उल्टा घुमाना है, उल्टी दिशा में घुमाना है इस तरह से हम इसको। तो जैसे ये देख सकते हैं दोस्तों अभी हमने इसको हल्का सा घुमाया, यहाँ पे ड्रॉप आना शुरू हो गया। तो अभी हमें इसको सीधी दिशा में घुमाना है। देख सकते हैं अभी ये डीजल, तो अभी हमें इसको सीधा घुमाना है इंजन को, बिल्कुल हल्के हल्के कटी हल्के एम एम की साइज में। जहाँ पे हमने इसको मैच किया है ड्रॉप बंद हो जाएगा। तो देख सकते हैं दोस्तों अभी जो मिलाया है हमने एकोराइट जो फ्लाईव्हील को मार्क है और बॉडी को हमने मैच किया है, बिल्कुल एकोराइट उसके सामने है और यहाँ पे ड्रॉप का सिस्टम बंद, यानी हमारा ये drop setting complete zero zero match किया है हमने। और यहाँ पे देख सकते हैं हमने जो मिलाया हुआ है, मैं स्केल की मदद से दिखा रहा हूँ आपको। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये कंप्लीट एक दूसरे के आमने सामने है और हमारा ड्रॉप यहाँ पे बंद हो चुका है। देख सकते हैं अभी दोस्तों यहाँ पे बंद होगा, हम जैसे फ्यूल पंप लगाएंगे पंद्रह या बीस सेकंड के बीच एक बूंद होना चाहिए यहाँ पे। तो दोस्तों अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे कि हमारा ये drop setting done final है। तो इस तरह से इसका ये drop setting किया जाता है। और हाँ दोस्तों ये tractor एक ही सेल में स्टार्ट करके दिखाऊंगा, नेक्स्ट मैं आपको दिखाऊंगा इसका टैपिट कैसे सेटिंग करते हैं। धन्यवाद।